असलाम अलेकुम डियर फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने जा रहे हैं कि एक लीनियर ग्राफ के अंदर एक लीनियर स्ट्रीट लाइन की एक्वेशन हम किस तरह डिराइफ करेंगे अगर हमें स्लोप और पॉइंट गिवन हो एक पर्टिकुलर पॉइंट गिय गया तो हम किस तरह से उस स्ट्रेट लाइन की एक्वेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं चले याज़ यह कुशन परते हैं हम इसके जहा हम स्ट्रेट लाइन की एक्वेशन को फाइंड करने जा रहे हैं Now what we have to do, is that, हम क्या करेंगे, y-y1 is equal to m, x-x1, आप जादा बैतर जानते हैं, m क्या है, मैं पिछले वीडियो में डिसक्स कर चुका हूँ, m is the slow, x1 is the x-intercept, and y1 is also the y-intercept. Now what we are going to do, जहां पर x1 है, वहां हम क्या पुट करने जा रहें, 2 को, और जहां y2 है, वहां हम क्या पुट करने जा रहें, y1 है, वहां हम क्या पुट करने जा रहें, we are going to put 5. So here we have x1 is equal to 2, and y1 is equal to 5. चीक है, y minus y1 is equal to 5, slope हमें given है, slope हमें क्या दिया गया है, minus 3, x minus, x1 हमारे पस क्या given है, 2, so y minus 5 is equal to minus 3x minus minus plus 6, so the required equation will be what, 3x वहां से यहां आया, और यह plus y is equal to, this is plus 6, और यहां से minus 5 को हमारे शिफ्ट करते है, तो the required equation will be what, 3x plus y, अगर plus minus आप सट्रेक करें, तो अगर उस plus 1 बसता है, plus 1 को अगर आप इस तरह लिगा हैंगे, तो this will be minus 1 is equal to 0, so this is the required equation, that satisfies the above condition, having the coordinate 2, 5 and the slope minus 3, this is how, अगर हमें slope given हो, specified line का, और अगर हमें को एक point given हो, तो हम इस सरह से, उसकी straight line की equation को find out करेंगे, thank you so much. झाल